हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। आज है तेरह फरवरी 2024 और आज की दस अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं पहले अपडेट के साथ। तो ये पहली अपडेट, पंजीकृत अभ्यर्थी डैशबोर्ड पर पाएंगे खाली पदों की अधिसूचनाएं। सुक्खू मुख्यमंत्री बोले, राज्य चयन आयोग में कंप्यूटर से सेट होंगे प्रश्न पत्र। तो मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि नवगठित राज्य चयन आयोग कामकाज में पारदर्शिता सुनिश्चित करने और ग्रुप सी पदों की भर्ती परीक्षाओं के संचालन के लिए ठोस उपाय सुनिश्चित करेगा। सरकार ने भ्रष्टाचार के प्रति शून्य सहिष्णुता नीति अपनाई है और भर्ती प्रक्रिया में योग्यता को प्राथमिकता प्रदान करने के साथ साथ भ्रष्ट आचरण पर रोक लगाने को चयन प्रक्रिया में बदलाव किए जा रहे हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। और हाल ही में मंत्रिमंडल ने हिमाचल प्रदेश चयन आयोग के बारे में प्रक्रिया और कार्य संचालन नियम बनाने को स्वीकृति प्रदान की है। मुख्यमंत्री ने सोमवार को शिमला में कहा कि भर्ती प्रक्रिया में पारदर्शिता बनाए रखने के लिए कम से कम मानवीय हस्तक्षेप सुनिश्चित करने करते हुए कंप्यूटर के माध्यम से स्वचालित प्रक्रिया से प्रश्न पत्र सेट किए जाएंगे। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है और एडमिट कार्ड वगैरह वहीं से मिलेंगे। और इसके अलावा बात करें तो ई व्यवस्था आज से होगी शुरू। हिमाचल प्रदेश कर्म हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग हमीरपुर में ई ऑफिस व्यवस्था लागू कर दी गई है। इस व्यवस्था को अपनाने वाला राज्य चयन आयोग हिमाचल का आयोग बना है। मंगलवार से ई ऑफिस व्यवस्था से कार्य शुरू होगा। पेपर लीक प्रकरण के चलते सरकार ने आयोग को अधिक पारदर्शी बनाने के लिए निर्णय लिया है। इससे अब आयोग में पेपर लीक की संभावना भी कम होगी। आयोग में पंद्रह कर्मचारियों को तैनात कर उन्हें ई ऑफिस व्यवस्था के तहत कार्य करने के लिए प्रशिक्षित किया गया है। अब आयोग में नेटिंग डिस्पैच सहित तमाम पत्राचार ई ऑफिस व्यवस्था के तहत होगा। तो पंद्रह कर्मचारियों की ट्रेनिंग देके उन्हें वहाँ पे कार्य करने के लिए उनको वहाँ पे तैनात कर दिया गया है। पंद्रह कर्मचारियों को ऐसा यहाँ पे कहा गया है। जवाबदेही जो है तय होगी और तेज़ी से होंगे काम। नेक्स्ट अपडेट ये रही, विधानसभा का होगा अपना यूट्यूब चैनल, लाइव देख सकेंगे कार्यवाही। चौदह फरवरी को बजट सत्र के पहले दिन राज्यपाल का होगा अभिभाषण, सात सौ तिरानवे प्रश्न मिले। तो विधानसभा सचिवालय में ऑनलाइन आवेदन से मिलेंगे ई प्रवेश पत्र। सुक्खू सत्रह को पेश करेंगे बजट, उनतीस को होगा पारित। नेक्स्ट अपडेट ये रही, युवा प्रतिभाएं निखारने के लिए ला रहे नई खेल नीति सीएम सुक्खू बोले, खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के लिए उपलब्ध करवाएंगे सुविधाएं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जीत दर्ज करने वाले खिलाड़ियों के लिए बढ़ाएंगे पुरस्कार राशि राशि। उप उच्च पर्वतीय क्षेत्रों में आज बारिश बर्फबारी के साथ चौदह से सोलह फरवरी तक मौसम साफ रहेगा। सत्रह अठारह को फिर से बिगड़ेगा मौसम। नेक्स्ट अपडेट ये रही, JOAIT अभ्यर्थी धरने पर डटे तो junior office assistant IT JOAIT आठ सौ सत्रह पोस्ट कोड भर्ती परीक्षा का परिणाम जारी न होने पर आंदोलन पर उतरे अभ्यर्थी सचिवालय से हटाए जाने के बाद जो है चौड़ा मैदान में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। उन्होंने सोमवार से क्रमिक अनशन भी शुरू कर दिया है। वे परिणाम जल्द घोषित करने की मांग यहाँ पे कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सालों से इनका रिजल्ट जो है नहीं आ पा रहा है। तो उन्होंने इसी को चलते इसी के चलते जो है क्रमिक अनशन पर अभी जो है सोमवार से ये बैठ गए हैं शिमला में। अभ्यर्थियों का कहना है कि JOAIT 817 के अंतिम रिजल्ट को घोषित कर 31 मार्च 2024 से पहले पदों पर नियुक्ति दी जाए और टेस्ट पास करने वाले वाले अभ्यर्थी ओवरेज होने लगे हैं। नेक्स्ट अपडेट ये रही, आयोग ने विश्वविद्यालय से कहा छात्रों का भविष्य प्रभावित ना हो, एपीजी शिमला से विनियामक आयोग ने किया जवाब तलब। उनतालीस करोड़ का ऋण नहीं चुकाने पर केनरा बैंक ने परिसर को किया है सील। 800 विद्यार्थी कर रहे हैं पढ़ाई, 150 शिक्षक गैर शिक्षक हैं नियुक्त। नेक्स्ट अपडेट ये रही, सत्र के बीच ना हो शिक्षकों के तबादले और सेवानिवृत्ति। तो हिमाचल के स्कूल कॉलेजों में गुणात्मक शिक्षा देने के लिए इन दोनों प्रक्रियाओं पर बजट भाषण में रोक लगाने की आस। नेक्स्ट अपडेट ये रही, अग्निवीर भर्ती के लिए आज से शुरू होगा पंजीकरण। तो भारतीय सेना में अग्निवीर के वर्ष 2024-25 के लिए सिरमौर, शिमला, सोलन, किन्नौर युवाओं के लिए भारतीय सेना की विभागीय वेबसाइट पर पंजीकरण 13 फरवरी से 22 मार्च तक किया जा सकेगा। नेक्स्ट अपडेट ये रही, नीट यूजी की परीक्षा 5 मई को होगी, 9 मार्च तक कर सकेंगे ऑनलाइन आवेदन। परीक्षा में 200 प्रश्नों के उत्तर देने होंगे, नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे होगी। ओके, नेक्स्ट अपडेट ये रही, बद्दी में 77 पदों के लिए कैंपस इंटरव्यू 16 को, तो Messrs Indorama India private limited में 24 पदों, मैसर्स इनोवा कैप्टिव में 33 और मुथूट माइक्रोकोफिन माइक्रोफिन लिमिटेड में 20 पदों के लिए कैंपस इंटरव्यू 16 फरवरी को होंगे। जिला रोजगार अधिकारी सोलन संदीप ठाकुर ने कहा है कि उक्त पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता बारहवीं, ITI, B pharma, M pharma, BSc, MSc, chemical engineering, ITI electrical instrumentation instrumentation और आयु 18 से 30 के मध्य होनी चाहिए। और ये होगी 16 फरवरी को मॉडल करियर सेंटर बद्दी में साढ़े दस से ये स्टार्ट हो जाएंगे। बाकी आप जो है ई ई एम आई एस पर लॉगिन कर सकते हैं, वहाँ से आवेदक जानकारी ज़्यादा जानकारी वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो यही थी दोस्तों आज की अपडेट्स। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.